हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का अपने चैनल Creator Rahim में स्वागत है। आज हम लोग dalchini ka pani peene ke fayde के बारे में जानेंगे। लकड़ी की छाल जैसा दिखने वाला दालचीनी हमारे घरों में गरम मसालों के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और इसको किसी भी रेसिपी में डाल देने पर उसका स्वाद बढ़ जाता है। दालचीनी में vitamins, protein, calcium, magnesium, iron और लाइकोपीन जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर को अंदर से मजबूत रखते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि दालचीनी हमारे शरीर को अधिक से अधिक फ़ायदा पहुंचाए तो आप dalchini ka pani पी सकते हैं। तो चलिए वीडियो में dalchini ka pani पीने के फ़ायदों के बारे में विस्तार से जानते हैं। नंबर एक, दिल के लिए। अगर आप दिल को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो dalchini ka pani पिएं। dalchini ka pani पीने से नसों में जमा कोलेस्ट्रॉल आराम से बाहर निकल जाता है, जिसके कारण दिल स्वस्थ रहता है। नंबर दो, स्किन के लिए। दालचीनी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, जो विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। इसके साथ ही दालचीनी खून को शुद्ध करने और ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाने में भी मदद करता है, जिससे आपके त्वचा में चमक आ जाती है। इसलिए आप dalchini ka pani ज़रूर पिएं। नंबर तीन, वज़न कम करने के लिए। वज़न कम करने के लिए dalchini ka pani पीना बेहतर होगा। सुबह के समय dalchini ka pani पीने से आपका मेटाबॉलिक रेट बढ़ता है, जिससे आपका वज़न कम करने में आसानी हो जाती है। इसके अलावा dalchini ka pani पीने से भूख भी कम लगती है, जिससे वज़न कम करना और आसान हो जाता है। नंबर चार, ब्लड शुगर के लिए। dalchini ka pani पीने से ब्लड शुगर को कंट्रोल किया जा सकता है, क्योंकि कई अध्ययनों से पता चलता है कि दालचीनी इंसुलिन संवेदनशीलता में सुधार और ब्लड शुगर के लेवल को कम कर सकता है। डायबिटीज़ से पीड़ित लोगों के लिए dalchini ka pani संभावित रूप से बेहतर ग्लाइसेमिक नियंत्रण में योगदान कर सकता है। इससे आपके शुगर को थोड़ा कंट्रोल किया जा सकता है। नंबर पाँच, पाचन के लिए। अगर आपको पेट की समस्या है तो dalchini ka pani पिएं। दालचीनी में प्राकृतिक पाचन गुण होते हैं जो पेट को शांत करने और गैस, सूजन और अपच जैसी पाचन समस्याओं को कम करने में मदद कर सकते हैं। अंत में दालचीनी का पानी बनाने की विधि। सबसे पहले एक पैन लीजिए और उसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डालकर धीमी आंच पर उबालें। फिर उसमें दालचीनी का पाउडर डालकर अच्छी तरह उबालें। जब पानी और दालचीनी अच्छी तरह उबल जाए तो इसे ठंडा कर लें और एक गिलास में छान लें। आप स्वाद के लिए इसमें थोड़ा नींबू या शहद मिला सकते हैं।